प्रधानमंत्री Narendra Modi अफ्रीकी देशों की पाँच दिवसीय यात्रा पर हैं। पीएम की अफ्रीकी यात्रा का पहला पड़ाव वो Mozambique होगा। सामरिक संबंधों की बात करें या कृषि संबंधों की बात हो, ऊर्जा जरूरतों की या बात हो निवेश की, हर लिहाज से Mozambique भारत संबंध कई स्तरों पर है। शायद इसलिए प्रधानमंत्री की यात्रा को लेकर खास निगाहें भी हैं। दरअसल प्रधानमंत्री Narendra Modi की यात्रा का मकसद अफ्रीकी देशों के साथ हाइड्रोकार्बन, नौवहन सुरक्षा, कारोबार और निवेश तथा कृषि एवं खाद्य क्षेत्र में सहयोग को गहरा बनाना है।
प्रधानमंत्री Narendra Modi की चार अफ्रीकी देशों की यात्रा का पहला चरण Mozambique की यात्रा के साथ शुरू हो रहा है। प्रधानमंत्री की ये अफ्रीका यात्रा भारत के इस महाद्वीप के साथ संबंधों में निरंतरता और प्रतिबद्ध दृष्टि का प्रतीक है। ये दौरा इसी साल मई में उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी और जून में राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के दौरे के बाद हो रहा है। भारत अफ्रीका संबंधों की प्राथमिकता पिछले साल अक्टूबर में नई दिल्ली में हुए तीसरे भारत अफ्रीका शिखर सम्मेलन से भी साफ साफ समझी जा सकती है, जहाँ अफ्रीकी महाद्वीप से चौवन देशों ने भाग लिया था।
इंडिया के साइड से ये चौंतीस साल बाद यात्रा हो रही है, तो नेचुरली उसका एक सिग्निफिकेंस है क्योंकि लंबे गैप के बाद हो रही है। Mozambique में हमारा इकोनॉमिक बहुत इंटरेस्ट है। Mozambique में इंडिया का जो टोटल इन्वेस्टमेंट अफ्रीका में है उसका एक चौथाई सिर्फ Mozambique में है। तो मेन सिग्निफिकेंस यही है कि राजनीतिक रिश्ते बहुत घनिष्ठ रहे हैं, इकोनॉमिकली एक बहुत महत्वपूर्ण हमारे लिए देश हो चुका है, इंडियन ओशन कंट्री है और भारतीय मूल के लोग हैं यहाँ पर।
अफ्रीका में प्रचुर मात्रा में मिलने वाले प्राकृतिक संसाधन और अपने मेक इन इंडिया जैसे कार्यक्रमों के चलते भारत का अफ्रीकी भागीदारों के साथ सहयोग लगातार बढ़ रहा है। इसके साथ साथ समुद्री सुरक्षा, कृषि, व्यापार और उद्योग के विकास, ऊर्जा और शिक्षा दोनों के लिए प्राथमिकता वाले मुद्दे हैं। Mozambique भारत के प्रमुख अफ्रीकी भागीदारों में से एक है। दोनों देशों के बीच औपनिवेशिक काल से भी पुराने संबंध हैं। Mozambique के स्वतंत्रता संघर्ष के लिए भारत द्वारा दिए गए समर्थन की आज भी वहां सराहना की जाती है। भारत उन पहले देशों में से एक है जिसने 1975 में Mozambique की स्वतंत्रता के बाद उसके साथ राजनयिक संबंध स्थापित किए थे। भारत Mozambique को पेयजल, सड़क निर्माण, कोयला, जल, समुद्री सुरक्षा और बिजली के क्षेत्रों में दिए जाने वाले वित्तीय अनुदान को लगातार बढ़ा रहा है। ट्रेनिंग के क्षेत्र में भी भारत Mozambique को दिए जाने वाले सक्रिय सहयोग में निरंतर विस्तार कर रहा है। सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की कई भारतीय कंपनियाँ भी यहाँ विभिन्न क्षेत्रों में सक्रिय योगदान कर रही हैं। साल 2012-13 में भारत और Mozambique के बीच द्विपक्षीय व्यापार में 100% की वृद्धि हुई और दोनों देशों के बीच विकास और सहयोग की ये कहानी लगातार जारी है।
प्रधानमंत्री Narendra Modi की ये पहला अफ्रीका सफर न सिर्फ अफ्रीका के लिए, इंडियन ओशन रीजन के लिए भी काफी अहम माना जाता है। कैमरामैन डी थंगराज के साथ स्नेहा सूर, दूरदर्शन समाचार, मपुतो, Mozambique, अफ्रीका।